नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज़ लॉन्चर में। एक स्पेशल कार्यक्रम लेके मैं आपके सामने आया हूं। मैं टीवी मॉनिटरिंग कर रहा हूं। इंडिया टीवी में मैंने एक पीड़ित का साक्षात्कार सुना जो गैंगरेप हुआ है अभी 4 मई को, जिससे पूरा देश आंदोलित हुआ है। सर्वोच्च न्यायालय से लेके प्रधानमंत्री के सीने में पीड़ा हुई है। उसके संदर्भ में इंडिया टीवी में एक विक्टिम के पति का वक्तव्य मैं सुन रहा था। संदर्भ वो है, manipur 4 मई को हुआ गैंगरेप। इस संदर्भ में मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूं। अंत तक देखिएगा तो आपको पता लगेगा कि 1947 से लेकर उन्नीस सौ तेईस, दो हज़ार तेईस तक क्या-क्या चीज़ें बदली हैं। मैं आपको लेके चल रहा हूं 1959 में, 1959 की बात है। अमृतसर के रेलवे स्टेशन पर कुछ फौजी अपने परिवार के साथ अपने एक साथी को, जो घर जा रहा था छुट्टी पे, छोड़ने स्टेशन आए थे। वहाँ कुछ असामाजिक तत्व थे प्लेटफॉर्म पे, पता नहीं किस ताकत का मद था उन्हें। उन्होंने रेलवे स्टेशन पे इन फौजियों के महिलाओं के साथ छेड़खानी की। फौजी उन पे टूट पड़े। वो गुंडे असामाजिक तत्व रेलवे स्टेशन के बाहर भागे। पास में एक सिनेमा हॉल था, उसमें जा घुसे। अब सिनेमा हॉल में ये फौजी जाकर लॉ एंड ऑर्डर का इशू हो सकता था। उन्हें, उन्होंने अपने कैंटोनमेंट में फ़ोन किया। कैंटोनमेंट में colonel Jyoti Mohan Sen commanding officer थे। जैसे उन्हें इस बात का पता लगा, उन्होंने एक ट्रूप भेजा, जिस ट्रूप ने उस सिनेमा हॉल को घेर लिया। हॉल का फिल्म का स्क्रीनिंग बंद किया गया, लाइट लगाए गए, उन गुंडों को ढूंढा गया, खींच के बाहर निकाला गया, निर्वस्त्र किया गया, मतलब चड्डी और बनियान उनके शरीर पे थे, और उन्हें परेड करते हुए रस्तों से अमृतसर के कैंटोनमेंट एरिया में ले गए।
और वहां अरेस्ट किया आर्मी पुलिस ने। ये बात पंजाब के तत्कालीन मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरो को पता लगी और वो इसलिए पता लगी कि उन असामाजिक तत्वों में, उन गुंडों में उनका बेटा भी था। यही उसके सत्ता का मत था। कैरो साहब को लगा कि मैं मुख्यमंत्री हूं पंजाब का। दूसरे दिन वो धड़धड़ाते हुए कैंटोनमेंट में कार लेके गए। कैंटोनमेंट के बैरियर में मुख्यमंत्री की कार रोकी गई और कहा, मुख्यमंत्री का स्वागत हो सकता है, एक गुनहगार के पिता का नहीं। आपको कार यहीं रखनी होगी, पैर पैर जाना होगा। एक लंबी दूरी करके पैर पैर चलते हुए, फनफनाते हुए कैरो साहब सीओ को जाके मिले। सीओ ने सारी स्थिति बताई। बाद में गुस्से में कैरो साहब ने तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू से बात की। कैरो साहब ने जवाहरलाल नेहरू को वो सारी बातें नहीं बताई होगी, लेकिन जो उनके साथ बदतमीजी हुई उसका संज्ञान उन्होंने प्रधानमंत्री को दिया। कैरो जी प्रधानमंत्री के बड़े नज़दीकी माने जाते थे। प्रधानमंत्री जी ने तत्कालीन आर्मी चीफ जनरल थिमैया को बुलाया और कहा कि ये क्या कर रही है आपकी फौज, मुख्यमंत्री का अपमान। तब जनरल थिमैया ने जो कहा प्रधानमंत्री को, वो मैं अंग्रेजी में आपको बताता हूँ और हिंदी में भी उसका अनुवाद करूँगा। If we cannot defend the honour of our woman, how can you expect us to defend the honour of our country? प्रधानमंत्री जी, यदि हम अपने घर की महिलाओं की इज्जत की सुरक्षा नहीं कर सकते तो आप हमसे कैसी अपेक्षा रख सकते हैं कि हम हमारे देश की इज्जत की सुरक्षा करें, देश की सुरक्षा करें। प्रधानमंत्री शर्मिंदा हुए। उन्होंने इशू वहीं खत्म किया। ये मैं कहानी आपको उन्नीस से उन्नीस सौ उनसठ की, 1959 की इसलिए ला रहा हूं क्योंकि ये कहानी मेजर जनरल ध्रुव सी कटोच ने एक मैगजीन में लिखी है, जिस मैगजीन का नाम है सैल्यूट टू इंडियन सोल्जर। और ये कहानी मैं क्यों लाया आपके पास, क्योंकि 4 मई को जिन दरिंदों ने 3 महिलाओं को निस्वस्त्र करके सबके सामने घुमाया, पांच लोग थे, एक की तो हत्या हो गई, दूसरा अपने बहन को बचाने गया तो उसको मार डाला गया, बचे तीन महिलाएं। तीन महिलाओं में से तीनों को नंगा करके घुमाया गया। एक पे सामूहिक व्यभिचार हुआ एक के साथ, बाद में तीनों अभी रिलीफ कैंप में हैं। जिन दो महिलाएं थी बुजुर्ग, पचास साल की और चालीस साल की, जिनको नंगा करके घुमाया, उसका पति भारतीय फौज में है, था, रिटायर्ड हो गया है। श्रीलंका में इंडियन पीस कीपिंग फोर्स में उसने जान की बाजी लगाकर भारत की आई I P के एफ जो था उसकी पूरी जिम्मेदारी निभाई और कारगिल में फिर एक बार जान की बाजी लगाकर उस कारगिल युद्ध में उसने शिरकत की और भारत को विजय दिलाई। मैं इंडिया टीवी में उसका फ़ोनो सुन रहा था। वो कह रहा था कि मैंने देश की इज्जत बचाई, मैं देश के लिए लड़ा, मैं रिटायर्ड हो गया हूँ, लेकिन मैं मेरी गांव, मेरी पत्नी, मेरे घर को नहीं बचा पाया। ये वस्तुस्थिति है। आज ना जनरल थिमैया जैसे लोग हैं, ना कर्नल ज्योति मोहन सेन जैसे लोग हैं, ना प्रधानमंत्री नेहरू जैसे लोग हैं। आज एक फौजी की पत्नी को नंगे करके घुमाया गया। उसके बाद साठ दिन बाद जब सर्वोच्च न्यायालय से लेकर तमाम पूरे देश के लोगों ने अपना क्रोध प्रकट किया, तब जाके एक आदमी अरेस्ट हुआ और तीन चार लोग अरेस्ट हुए। अब पता नहीं उनका क्या होता है, क्या चार्जशीट फाइल होती है, क्योंकि वहां तो मुजरिम भी वहीं, सरकार भी वहीं, गवाह भी वहीं और पुलिस भी वहीं। तो क्या अपेक्षा रख सकते हैं आप न्याय की? जहां मुख्यमंत्री ये कहते हो manipur के हजारों के तादाद में एफआईआर है, अब एक एफआईआर क्यों साठ दिन लेट हो गई, इस पे तो हम नहीं बता पाएंगे। ये इनकी मानसिकता है, ये इनकी इंसानियत है। आज शर्म के मारे सर झुक रहा है मेरा। उस फौजी को जिसने अपनी जान दी, जिंदगी दी इस देश के लिए, उसे मैं हाथ जोड़ के माफ़ी ही मांग सकता हूँ कि आपने तो मेरे देश की रक्षा की, मेरे देश की सुरक-, सीमाएं सुरक्षित रखी। मैं रात की नींद आराम से सो पा रहा था, लेकिन मेरे भाई, हम इतने नालायक और नाकारा है कि तूने जो देश सेवा की उसके एवज में हम तेरा घर, तेरा गांव और तेरी पत्नी की इज्जत नहीं बचा पाए। हमें माफ कर। आज उस कहानी को इस संदर्भ में देखिएगा तो आपको पता पड़ेगा कि दो हज़ार उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2023 तक नेताओं में, राजनेताओं में, सत्ताधीशों में कितना बदल आया है। सत्ता का मक्खन खाने के लिए और चुनाव जीतने के लिए बहुसंख्यकों के साथ, चाहे वो गलत हो, फिर भी साथ खड़े रहने के लिए ये कितने मजबूर है। जहाँ संविधान के धज्जियां उड़ती है और ये मौन धारण करे बैठे हैं। भगवान हमारे नेताओं को भी सद्बुद्धि दे। धन्यवाद। देखते रहिएगा न्यूज़ लॉन्चर।